नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ कन्या लगन व मकर राशि के जातकों के लिए april 2021 का राशिफल। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कन्या लगन व मकर राशि के लिए अप्रैल का माह कैसा जाएगा। अगर आपका कन्या लगन व मकर राशि का कॉम्बिनेशन बनता है तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। कन्या लगन का क्या अर्थ है कि आपकी कुंडली में जहाँ पर चंद्र, जहाँ पर पहला भाव है, जो पहला भाव है उसमें छः नंबर का अंक लिखा हुआ है, वहाँ पर अगर छः नंबर का अंक लिखा हुआ है इसका अर्थ है आपका कन्या लगन है। और चंद्रमा जो है वो पंचम भाव में बैठा है दस नंबर की राशि में, इसका अर्थ है आपकी मकर राशि है। क्षमा कीजिएगा, गलती से यहाँ पर चंद्रमा लिखा आ गया, सॉरी, ये कन्या राशि का हो गया। ये कन्या लगन और ये मकर राशि, यानी आपकी कन्या लगन की कुंडली में खाली छः नंबर का अंक होगा और यहाँ पंचम भाव में जब मकर राशि में दस नंबर के अंक में चंद्रमा होगा तो आपकी मकर राशि होगी। तो अगर आपका कन्या लगन व मकर राशि का कॉम्बिनेशन है तो ये वीडियो देखकर आप लाभ उठा सकते हैं। सबसे पहले हम देखें कि कन्या लगन और मकर राशि के लिए अप्रैल के माह में ग्रहों की क्या स्थिति है। वृश्चिक राशि में केतु विद्यमान है और शनि महाराज मकर राशि में होंगे। छह अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में चले जाएँगे छठे भाव में। माह के आरंभ में सप्तम भाव में मीन राशि में सूर्य बुध व शुक्र की युति और तेरह अप्रैल के बाद सूर्य बुध शुक्र अष्टम में। माह के आरंभ में भाग्य भाव में वृषभ राशि में मंगल व राहु की युति और तेरह अप्रैल के बाद मंगल आपके दशम भाव में। ये तो है कन्या लगन के लिए पोजीशन। और अगर मकर राशि की बात करें तो मकर राशि में स्वयं शनि महाराज विद्यमान है। छह अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति जो है आपके दूसरे भाव में चले जाएँगे, जहाँ का बहुत अच्छा फल देते हैं। उससे मकर राशि की पोजीशन ये बनेगी कि शनि महाराज की दृष्टि भी दशम भाव पर होगी और गुरु की दृष्टि भी दशम भाव पर होगी। और कहते हैं किसी भी कार्य की सिद्धि के लिए जरूरी है कि गुरु और शनि जैसे ग्रह दशम भाव से संबंध रखें। माह के आरंभ में ही सूर्य जो है सूर्य बुध आदित्य योग बनाएँगे और शुक्र के साथ रहेंगे मीन राशि में, जो शुभ संकेत है। और तेरह अप्रैल के बाद मेष राशि में सूर्य बुध व शुक्र की युति, माह के आरंभ में पंचम भाव में मंगल व राहु की युति और तेरह अप्रैल के बाद मंगल छठे भाव में आ जाएँगे, जो आपके लिए पॉजिटिव होंगे, और वृश्चिक राशि में केतु हैं। तो ये तो है ग्रहों की स्थिति कन्या लगन व मकर राशि के जातकों के लिए। अगर हम बात करें कि ओवरऑल जो बड़े ग्रह हैं उनकी पोजीशन कन्या लगन और मकर राशि से कैसी चल रही है। शनि महाराज स्वराशि के चल रहे हैं, पंचमे स्वराशि का चल रहा है। लेकिन अब कन्या लगन के लिए जो देवगुरु बृहस्पति छह अप्रैल से आए वो आपके छठे भाव में आ गए। अब छठा भाव होता है हमारा ऋण रोग शत्रु का, क्योंकि माना जाता है कुंडली के त्रिक भाव हैं, छठा, आठवां, बारहवां भाव, इसे कुंडली के गड्ढे कहते हैं। तो इसमें अगर गुरु जैसे ग्रह का गोचर होता है तो वो गोचर कुछ हिसाब से कष्टदायी होता है। इसलिए अब जो है कन्या लगन के जातकों के लिए ये संकेत है कि कुंडली में अब उनको कुछ सजग होकर रहना पड़ेगा। अभी तक तो देवगुरु बृहस्पति पंचम भाव में चल रहे थे, जहाँ का बहुत अच्छा फल देते हैं, लेकिन जब छठे भाव में देवगुरु बृहस्पति आ गए तो अब आपको दो बातों में ध्यान रखना पड़ेगा, एक तो अपने कैरियर को लेकर और अपनी हेल्थ को लेकर।
और पर शनि महाराज शनि महाराज यहाँ पर स्वराशि के बैठे हैं, मकर राशि में दशम भाव को दृष्टि दे रहे हैं और यहाँ पे देवगुरु बृहस्पति भी शुभ है मकर राशि से। तो आपकी कोई टेंशन नहीं है, अगर आपका कन्या लगन और मकर राशि का कम्बिनेशन बनता है तो ये अप्रैल का महीना आपके लिए फिफ्टी परसेंट तक बढ़िया जाने वाला है, क्योंकि क्योंकि अगर कन्या लगन से देवगुरु बृहस्पति नेगेटिव हुए हैं तो मकर राशि से शुभ है। यानी जो कमी कन्या लगन ने आई वो मकर राशि ने पूरी कर दी, तो आपके लिए फिफ्टी परसेंट तक समय अच्छा जाएगा। अगर आपकी दशाएँ भी पॉजिटिव हुई तो ये समय सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट भी हो सकता है। अब कैरियर में सावधानी रखने की क्या बात है कि अगर हम मान बात करें मकर राशि की तो कैरियर अच्छा चल रहा है, आपके पास जॉब नहीं थी तो जॉब ले सकते हैं आप। लेकिन अगर हो सकता है कि कन्या लगन में ये गुरु जो छठे भाव में आ गए तो सबसे पहले तो ये आपके ट्रांसफर की संभावना बना सकते हैं, क्योंकि स्थान परिवर्तन का संकेत दे रहे हैं कि आपका वर्तमान जॉब में स्थान परिवर्तन हो सकता है या ट्रांसफर हो सकता है। और अगर ऐसा कुछ होता है कि कन्या लगन में गुरु छठे भाव में चलने के कारण आपको जॉब में कुछ परेशानी आती है, क्योंकि दशम से दशम का स्वामी छठे भाव में गया, जैसे कार्यस्थल पे कोई विवाद हो जाए, उच्च अधिकारी से कोई विवाद हो जाए, आपको कोई जॉब में परेशानी हो तो टेंशन की कोई बात नहीं है, क्योंकि मकर राशि से देवगुरु बृहस्पति जो आपके धन भाव में चल रहे हैं, जहाँ का बहुत अच्छा फल देते हैं और दशम भाव पर उनकी दृष्टि है, आपको जॉब मिल जाएगी। इसलिए कन्या लगन और मकर राशि के जातकों को कैरियर को लेकर परेशान होने की जरूरत नहीं है। पर क्योंकि सप्तम भाव का स्वामी छठे भाव में गया, इसलिए दाम्पत्य जीवन में किसी प्रकार का तनाव या परेशानी आपको परेशान कर सकती है। या तो जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब हो सकता है या आपका जीवन साथी से कोई तनाव या विवाद हो सकता है। धन के लिए समय अच्छा रहेगा। धन के लिए समय क्यों अच्छा रहेगा? क्योंकि कन्या लगन से देवगुरु बृहस्पति छठे भाव में आए। अब देवगुरु बृहस्पति जो छठे भाव में आए, उनकी दृष्टि धन भाव पर हो गई। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, धन भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि हो गई। और तेरह अप्रैल के बाद यहाँ पर बुध और शुक्र की दृष्टि भी धन भाव पर हो गई, जिसमें शुक्र तो जो है धन भाव के स्वामी है। तो यानी धन आने की स्थिति बहुत अच्छी बनी हुई है चौदह से तीस अप्रैल के बीच में। अगर आपका कन्या लगन और मकर राशि का कॉम्बिनेशन है और आपको कहीं से धन आने की उम्मीद थी तो वो आपके लिए चौदह अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल के बीच में आ सकता है। पर क्योंकि देवगुरु बृहस्पति छठे भाव में जाकर बीमारियों को उखाड़ के आते हैं, आपकी कोई लंबे समय की जैसे डायबिटीज़ है, क्योंकि जो डायबिटीज़ की बीमारी वो जनरली इसलिए होती है कि जब जो गुरु होता है या तो अपनी नीच राशि में होता है या गुरु हमारा छठा, आठवां, बारहवां होता है। तो गोचर में जब गुरु छठा होगा तो ऐसी स्थिति में आपको डायबिटीज़ की बीमारी को बढ़ा देगा। अस्थमा जैसी प्रॉब्लम, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम, पेट से जुड़ी प्रॉब्लम, खाना नहीं पचेगा क्योंकि पंचम भाव में इस समय शनि चल रहे हैं तो डाइजेशन में कई तरह की प्रॉब्लम दे रहे होंगे। और साथ ही क्योंकि दशम से दशम का स्वामी छठे भाव में गया है तो ये तय है कि कन्या लगन और मकर राशि होने से हो सकता है नौकरी में आपके अपने उच्च अधिकारी से कोई संबंध खराब हो जाए, लेकिन ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है, वो आपका बाल बेकार नहीं कर आप कर पाएंगे क्योंकि मकर राशि से देवगुरु का आशीर्वाद आपको मिला हुआ है।
कुटुंब भाव में देवगुरु बृहस्पति चल रहे हैं, घर में आपके मांगलिक कार्य हो सकते हैं, किसी का जन्म, किसी का विवाह, शत्रु आपसे पराजित होंगे, इसलिए किसी टेंशन की बात नहीं है कि गुरु छठे भाव के हो गए कन्या लगन से, क्योंकि मकर राशि भी आपके साथ जुड़ी हुई है। और वहाँ तेरह अप्रैल के बाद बुध और शुक्र की युति चौथे भाव पर होगी। हो सकता है नवरात्रे आ रहे हैं तेरह अप्रैल से, तो हो सकता है घर में सुख सुविधा का सामान आए, आप नई गाड़ी लें, मोटरसाइकिल लें, स्कूटर लें, घर में नया टीवी आए, कोई कंप्यूटर आए, इस तरीके से घर में सुख सुविधा का सामान आ सकता है और आपकी स्थिति अच्छी रहेगी। आप अपने कर्जे चुकाना चाहते हैं तो आप कन्या लगन व मकर राशि का कॉम्बिनेशन है, गुरु की दृष्टि छठे भाव पर है, आप अपने कर्जे भी चुका सकते हैं, क्योंकि मंगल छठे भाव में बैठे हुए हैं मकर राशि से, इसलिए शत्रुओं से परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आपकी चौदह अप्रैल के बाद कोई कोर्ट की डेट आती है तो आपके लिए पॉजिटिव रहेगी, क्योंकि मंगल छठे भाव से इस बात का संकेत दे रहे हैं। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था कन्या लगन व मकर राशि के जातकों का अगर आपका कॉम्बिनेशन बनता है तो अप्रैल का महीना आपके लिए फिफ्टी परसेंट तक बढ़िया जाएगा, लेकिन अगर आपकी दशाएं बहुत बढ़िया चल रही होंगी तो ये ये परसेंटेज सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट भी बढ़ सकती है। तो दर्शकों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।